फादर और चादर से दूर हो जाओ हिंदो नहीं ये तुम्हें बरबात कर देंगे फादर और चादर समझ गए कि नहीं? अरे समझे कि नहीं? फादर और चादर से दूर रहो ये पीर वाबाउ से दूर रहो ये पीर वाबाउ से दूर रहो ये पीर वाबा उसे दूर रहो शर्मा जी का लॉंडा इतना बड़ा हो गया है कि पहले वो मुसल्मानों को कुचलने की धमकी देता था लेकिन अब मुसल्मानों और इसाई के खिलाव खुले आम नफरत बो रहा है शर्मा जी का लल्ला इतना काविल हो गया है कि वो विधायक बनने के बाद अब हिंदुत्व की नाव में सवार होकर हिंदू रिदय समराठ भी बन गया है सलाम नमस्ते सस्त्रिया काल मैं हूँ आपके साथ हर्शता मिश्वा और आप देख रहे हैं टाइमस मेल सरकोना फेक अपने फलक पर गुरूर से तू खाक से बना है तीरा घर जमीन है मंदप्रदेश में मामा शिवराज के राज में एक से बढ़कर एक नमूने मिलेंगे कोई नौकर शाहों को चपल ढूने वाला समझता है तो कोई साधवी के भेश में जुआरियों का पुजारी है तो कोई मंच पर महिलाओं के जुल्फू से खेलने वाला नेता लेकिन अब तो मंच से अलपसंख्यकों के खिलाफ नफरत बाटने का काम धडलले से चल रहा है जिन मिशिनरी स्कूलों से पढ़कर बीजेपी वाले काबिल बनते हैं अब कह रहे हैं कि फादर से दूर रहो जिन दरगाहों को हिंदू मुसलिम एकता पहचान मानी जाती है उन्हीं दरगाहों से दूर रहने के लिए बीजेपी का विधायक प्रवचन दे रहा है जिन लोगों को धर्म और कर्म की ए बी सी टी भी नहीं आती वो लोग बता रहे हैं कि हिंदू बहुती ज्यादा खत्रे में हैं कुल मिलाकर पड़ोसी राज यूपी में होने वाले चुनाव पहले ही हिंदू मुसलिम की आग भढ़काने की तैयारी हो रही है इसमें शिवराज का विधायक रामेश्वर शर्मा मंच से खुले आम जहर उगल रहा है आखिर क्या क्या कहा रामेश्वर शर्मा ने और किस तरह का कच्रा फैलाने के लिए ये पहचाने जाते हैं बताएंगे आपको और भी बहुत कुछ लेकिन आप अगर हमारे चैनल पर नए हैं और पहली बार हमारी विडियो को देख रहे हैं तो आप हमारे चैनल टाइम्स मेल को सब्सक्राइब करें विजियो को लाइक कर दें और बलाइकन का नोटिफिकेशन बटन भी प्रेस कर दें ताकि बिनांदेरी हमारी हर खबर हिंदूों को फादर और चादर से दूर रहने के लिए कह रहे हैं बोपाल में एक दशरा कारिक्रम को संबोदित करते हुए विधायक शर्मा ने कहा कि फादर और चादर से दूर हो जाओ हिंदूों नहीं तो ये तुम्हें बरबाद कर देंगे पीर बाबा से दूर रहो ये हनुमान मंदर जाने में बाधा है वदाक शर्मा यहीं नहीं रुके इसके आगे वो कहते हैं कि पीरों को पूज़ने वालों से बोल दो कि तुम जमीन पर दफन भर भरोसा करते हो, हम दुनिया को चलाने वाले पर भरोसा करते हैं जो बजरंग बली हैं रामेश्वर शर्मा फिर कहते हैं कि अपनी संस्कृती का ख्याल रखो और गुड मॉनिंग कहना बंद कर दो सुबह उटकर शलोक पड़ें और धर्ती मा को धनिवाद कहें जो हमें बहुत कुछ देती है अपने इस बयान को रामेश्वर शर्मा ने अपने ट्विटर अकाउंट पर शेयर करते हुए लिखा है कि फादर और चादर वालों से दूर रहो जैश्री राम ही हमारा स्वाभिमार है आप भी सुनिए बीजेपी वधायक रामेश्वर शर्मा के इस बयान को फादर और चादर से दूर हो जाओ हिंदो नहीं यह तुम्हें बरबाद कर देंगे फादर और चादर समझ गए कि नहीं अरे समझें कि नहीं फादर और चादर से दूर रहो यह पीर वावा से दूर रहो यह पीर वावा तुमारे हनुमान मंदिर जाने में बादा है पीरों को पूझने वाले से बोल दो कि तुम जमीन में तफ़न पर भरोसा करते हो हम दुनिया को चलाने वाले पर भरोसा करते हैं जो बजरंग वली है हम बजरंग वली पर भरोसा करते हैं और इसलिए कल्चर में ध्यान रखो गुड मोर्निंग भूल जाओ तो सुन लिया आपने रामेश्वर शर्मा ने बयान तो दे दिया लेकिन अब विपक्षी नेताओं ने विधायक के इस बयान को अलपसंख्यकों का अपमान करार देते हुए इनके खिलाफ कारवाही की मांग की है मद्प्रदेश कॉंग्रस कमिटी के प्रवक्ता अजय आदफ ने कहा कि रामेश्वर शर्मा ने अलपसंख्यक समुदाय का अपमान किया है और बीजेपी के सीनियर नेताओं को ये सपष्ट करना चाहिए कि क्या वो भी ऐसा ही सोचते हैं अगर वो ऐसा नहीं सोचते हैं तो फिर शर्मा के खिलाफ गारवाही करनी चाहिए क्योंकि शर्मा ऐसी बाते कहकर विबने समुदाय के बीच में बात पैदा कर रहे है समुदाय का अपमान नहीं किया है अच्छा बीजेपी वाले अपमान और सम्मान की बहुत बड़ी-बड़ी बाते किया करते हैं अपमान से याद आया कि अभी एक वीडियो वारल बुरा है जिसमें मामा शिवराज मंच से पूर्व मुख्य मंतरी कमलात को कोस रहे थे वहीं दूसरी तरफ राज के खनेज मंतरी का दिल मंच पर खड़ी बीजेपी की महिला के बालों पर आ गया बताया जा रहा है कि मंतरी जी का चश्मा बीजेपी महिला प्रत्याशी के बालों में फस गया था अब ये चश्मा जान बूच कर महिला के बालों में फस गया या फिर मंतरी जी के आँखों से महिला के जुल्फों का शिकार हो गया इस बात की जानकारी तो सिर्फ महिला प्रत्याशी ही दे सकती है या फिर मंतरी जी का चश्मा लेकिन धर्म के चश्मे ने बीजेपी की नेताओं को जरूर अंधा कर दिया है जाने हैं जाने ना जाने गुल हीना जाने बाग तो सारा जाने ही फिलहाघन इस वीडियो में बस लतना ही ए वीडियो आपको कैसा लगा कमिञ्ट बॉक्स में आप जरूर बताईए का वीडियो पसंद आये तो लाइक फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में एक नई ख़बर के साथ हर्शता मिश्वा को दीजिए इजाज़त जैहिंद तो देख लिया आपने हमारे इस वीडियो को हमें उमीद है कि आपने हमारे वीडियो को लाइक किया होगा और दूसरों को भी शेयर किया होगा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल टाइमस मेल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें